दोस्तों, आज का वीडियो बीए हिस्ट्री ऑनर्स 2nd semester के विद्यार्थी के लिए है। ये आपका cc-1 का एक टॉपिक है गुप्त साम्राज्य, उससे हम लोग टॉप 50 mcq प्रश्न को देखेंगे। दोस्तों, ये वीडियो में जितने भी प्रश्न बताए जाएंगे ये सभी के सभी एक एक प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और मैंने एक एक क्वेश्चन पूरा ढूंढ ढूंढ कर खंगाल कर निकाला है, ठीक है। तो पूरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो ही शेयर कीजिए, वरना शेयर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। पहला आपका क्वेश्चन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और ये क्वेश्चन एकदम 100% पूछा जाएगा आप लोग, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है, गुप्त साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो गुप्त साम्राज्य का संस्थापक था श्रीगुप्त, ठीक है। आप लोग डायरेक्ट आंसर ही याद कर लीजिए, इसलिए आप क्या कीजिए, एक एक ठो क्वेश्चन को नोट कीजिए, ठीक है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है गुप्त साम्राज्य का उदय कब हुआ था? गुप्त साम्राज्य का उदय कब हुआ था? तो तीसरी शताब्दी में हुआ था। याद रखिएगा, ये तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व का नहीं है, तीसरी शताब्दी का है, ठीक है। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है गुप्त साम्राज्य की स्थापना कहाँ हुई थी? तो दोस्तों गुप्त साम्राज्य की स्थापना कौशाम्बी में हुई थी, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है श्रीगुप्त का शासनकाल कब से कब तक था? दोस्तों ये हिस्ट्री ऑनर्स में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कार्यकाल। तो कार्यकाल कब से कब तक था? 240 ईसा से 280 ईसा तक, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। सबका सेप, सबका जितना भी वंश होगा उसका सबका डेट ऐसे आप कॉपी में लिखिए, कहीं पे साटिए, आपसे पूछा जरूर जाएगा, ठीक है। दोस्तों फिर हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है श्रीगुप्त का उत्तराधिकारी कौन था? तो श्रीगुप्त का उत्तराधिकारी था घटोत्कच, ठीक है। याद रखिएगा गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? श्रीगुप्त, और उसका पुत्र था कौन? घटोत्कच, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है घटोत्कच किसका पुत्र था? तो घटोत्कच किसका पुत्र था? श्रीगुप्त का। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है घटोत्कच का काल कब से कब तक था? तो घटोत्कच का जो काल था वो दो सौ अस्सी ईसा दो सौ अस्सी पूर्व ईसा से 320 ईसा तक, ठीक है। याद रखिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। आप लोग एक को अगर याद रख पाएंगे तो उसके बाद पूरा सीरियल वाइज हो जाएगा, बस खाली शासक को याद रखना है, ठीक है। जैसे श्रीगुप्त कब से कब तक था? तो श्रीगुप्त था 260 ईसा पूर्व से लेके 280, ठीक है। जैसे आप लोग आगे पहले देखें ना, यहाँ से 240, सॉरी दोस्तों 240 ईसा पूर्व, 240 ईसा से 280 था, फिर 280 से लेके 320 ईसा तक घटोत्कच। आगे क्या है, आगे है घटोत्कच का उत्तराधिकारी कौन बना?
तो घटोत्कच का उत्तराधिकारी बना चंद्रगुप्त प्रथम, ठीक है। यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य नहीं है, चंद्रगुप्त प्रथम था, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त प्रथम ने किससे शादी की? तो चंद्रगुप्त प्रथम ने कुमार देवी से शादी की। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। नेक्स्ट आपसे सवाल पूछा जाएगा, कुमार देवी कहाँ की राजकुमारी थी? तो कुमार देवी, देवी जो राजकुमारी थी वो थी लक्ष्मी की, ठीक है। नेक्स्ट आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, चंद्रगुप्त प्रथम किसकी उपाधि धारण की थी? तो चंद्रगुप्त प्रथम जो थे वो उपाधि धारण किए थे महाराजाधिराज, ठीक है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। आपसे डायरेक्ट सवाल पूछेगा, महाराजाधिराज की उपाधि किसने धारण की थी? याद रखिएगा चंद्रगुप्त प्रथम, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त संवत, गुप्त संवत किसने शुरू की थी? तो किसने शुरू की थी? चंद्रगुप्त प्रथम ने। इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने ग्रुपों में, ठीक है। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी कौन बना? तो चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी बना समुद्रगुप्त, ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त किसका पुत्र था? तो समुद्रगुप्त पुत्र था चंद्रगुप्त प्रथम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त कब गद्दी पर बैठा है? तो समुद्रगुप्त बैठा है 335 ईस्वी में, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है। दोस्तों ये सब क्वेश्चन मैंने खुद बुक को पढ़ के एक एक सौ क्वेश्चन छांट के बनाया है, ठीक है, इसलिए आपको क्वेश्चन लग सकता है कि ये बहुत टफ क्वेश्चन है, लेकिन टफ नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त ने आर्यवर्त के कितने शासकों को पराजित किया था? तो आर्यवर्त के 9 शासकों को पराजित किया था, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिणवर्ती के कितने शासकों को समुद्रगुप्त ने पराजित किया था? तो समुद्र दक्षिणावर्त के 12 शासकों को समुद्रगुप्त ने पराजित किया था, ठीक है। दोस्तों समुद्रगुप्त ने अपने शासनकाल में बहुत सारे युद्ध लड़े थे, इसलिए उसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है, याद रखिएगा। ये भी सवाल पूछा गया है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय इतिहासकार ने समुद्रगुप्त को किस नाम से संबोधित किया है? तो समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा है, ठीक है, याद रखिएगा, very very super important question. Next आपसे क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त के दरबारी कवि का नाम क्या था? तो समुद्रगुप्त के दरबारी कवि का नाम था हरिसेन, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हरिसेन ने किसकी रचना की थी? तो हरिसेन ने इलाहाबाद की प्रशस्ति लेख की, ठीक है। दोस्तों ये प्रशस्ति लेख होता है जो बड़ा बड़ा शिलालेख होता है ना, जैसे स्तंभ, तो स्तंभ के ऊपर राजाओं अपने उपाधि व अपना अपना नाम अपना कार्यकाल लिखवाता है, तो वही सब जो हरिसेन थे वो इलाहाबाद के प्रशस्ति को लिखा था, ठीक है।
नेक्स्ट है अश्वमेघ, अश्वमेघकर्ता की उपाधि किसने धारण करने वाले राजा का नाम क्या है? तो अश्वमेघकर्ता का उपाधि जो धारण किए थे वो धारण किए थे समुद्रगुप्त, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है समुद्रगुप्त ने अश्वमेघकर्ता की उपाधि कब धारण की थी? तो 360 ईस्वी में, ठीक है। दोस्तों सब के सब वो आप नोट करना है, एक से दो बार वीडियो देखिए लेकिन आपको याद करना ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है महाराजा धीराज और विक्रमक का उपाधि किसने धारण किया था? तो समुद्रगुप्त ने धारण किया था। तो सबसे पहले महाराजा धीराज की उपाधि किसने धारण किया था? चंद्रगुप्त प्रथम ने, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कविराज के नाम से किस शासक को कहा जाता है? तो कविराज को, कविराज किस शासक को कहा जाता है? समुद्रगुप्त को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त किस भगवान का उपासक था? तो भगवान विष्णु का उपासक था, ठीक है, यह भी सवाल पूछा गया है पहले। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है समुद्रगुप्त किस धर्म का उपासक था? तो वो हिंदू धर्म का उपासक था और वो भगवान विष्णु को मानता था, ठीक है, याद रखिएगा, भगवान विष्णु को मानते थे। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन है समुद्रगुप्त के मृत्यु के पश्चात मगध के सिंहासन पर कौन बैठा? तो मगध के सिंहासन पर बैठा था रामगुप्त, ठीक है, याद रखिएगा। छोटा छोटा सवाल ग्रेजुएशन में पूछा जाता है, ठीक है, जो आप लोग को लगेगा कि ये सवाल नहीं पूछेगा लेकिन वही सवाल पूछता है। तो रामगुप्त गुप्त जो थे वो उसके पुत्र थे, किसके? समुद्रगुप्त के। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन है गुप्त वंश का सबसे कमजोर शासक कौन हुआ? तो गुप्त वंश का सबसे कमजोर जो शासक हुआ वो रामगुप्त हुआ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रामगुप्त का हत्या किसने की? तो रामगुप्त का हत्या किया था चंद्रगुप्त द्वितीय ने, ठीक है। चंद्रगुप्त प्रथम क्या था? महाराजा धीराज वाला उपाधि धारण किया था, ठीक है, जो कुमार देवी से शादी किया था, याद रखिएगा, है ना। और ये चंद्रगुप्त द्वितीय जो है वो रामगुप्त का हत्या कर किया था और वो थे रामगुप्त के छोटे भाई, रामगुप्त के छोटे भाई यानी जो समुद्रगुप्त के पुत्र थे, ये भी चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है रामगुप्त के मृत्यु के बाद मगध की गद्दी पर किसने बैठा? तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने बैठे। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन है चंद्रगुप्त द्वितीय के मगध की गद्दी पर अपना अधिकार कब किया जमाया? ठीक है, तो चंद्रगुप्त द्वितीय मगध की गद्दी पर अपना अधिकार कब जमाया? 380 ईस्वी में, ठीक है, 380 ईस्वी में। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है विक्रमादित्य के नाम से किस शासक को ख्यात ख्याति मिली? ठीक है, तो चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य की उपाधि धारण किया था, ठीक है। तो आपको दो को याद रखना है, महाराजा धीराज, फिर फिर आपका विक्रमादित्य, विक्रमादित्य चंद्रगुप्त द्वितीय और महाराजा धीराज चंद्रगुप्त वन प्रथम, ठीक है। तो दोस्तों आपको कैसा लग रहा है वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, ठीक है, और पूरा पूरा वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त के दरबार का महान कवि का नाम क्या था? तो चंद्रगुप्त के दरबार का महान कवि का नाम था कालिदास, और ये चंद्रगुप्त द्वितीय है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपने पहला राजधानी कहाँ बनाया था? तो पाटलिपुत्र पटना में बनाया था अपना पहला राजधानी। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपना दूसरा राजधानी कहाँ बनाया? तो दूसरा राजधानी बनाया उज्जैन में। नेक्स्ट आपसे सवाल पूछा जाएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय की महारानी का नाम क्या थी? तो ध्रुव स्वामिनी, ठीक है, ध्रुव स्वामिनी नाम था चंद्रगुप्त द्वितीय की पत्नी का नाम। और पहली पत्नी का, चंद्रगुप्त प्रथम की पत्नी का क्या नाम था? कुमार देवी, ठीक है। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त द्वितीय की उत्तराधिकारी कौन बना? तो चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी बना था कुमार गुप्त प्रथम, ठीक है, कुमार गुप्त प्रथम। और चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी कौन बना था? वो समुद्रगुप्त बना था, ठीक है। दोस्तों दोनों रिलेट करके बता दे रहा हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो, ठीक है। चलता है नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमार गुप्त प्रथम का अन्य दूसरा नाम क्या था? तो कुमार गुप्त का जो अन्य दूसरा नाम था वो महेंद्र आदित्य था, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी कुमार गुप्त ने। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमार गुप्त का शासन किसके लिए प्रसिद्ध था? तो कुमार गुप्त का जो शासन था वो शांति और स्मृति के लिए प्रसिद्ध था। दोस्तों ये गुप्त जो काल था ये भारतीय इतिहास का बहुत ही शांतिमय और समृद्धि वाला काल था, ठीक है, क्योंकि इस काल में बहुत ही ज़्यादा उन्नति हुआ और ये ज़्यादातर जो इस यहाँ के शासक थे वो हिंदू शासक थे, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमारगुप्त का उत्तराधिकारी कौन था? तो कुमारगुप्त का उत्तराधिकारी बना स्कंदगुप्त, ठीक है, याद रखिएगा। सबका सबको आप लिखना है, नहीं लिखेंगे तो आपको याद नहीं होगा, ठीक है। सिस्टमेटिक में लिखिए, सबका कार्यकाल को भी लिखिए, ठीक है। नेक्स्ट है, स्कंदगुप्त का शासनकाल कब से कब तक रहा? तो स्कंदगुप्त का जो कार्यकाल था वो 455 ईसा पूर्व से लेके चार सौ सड़सठ ईसा पूर्व तक रहा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कंदगुप्त ने सौराष्ट्र का गवर्नर किसे बनाया था? तो वर्णपात को बनाया था सौराष्ट्र का गवर्नर, याद रखिएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त वंश का अंतिम शासक कौन था? वेरी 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 इंपॉर्टेंट। तो भानुगुप्त था गुप्त वंश का अंतिम शासक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त काल में ग्रामीण प्रशासन सबसे जो छोटा इकाई था वो क्या था? वो, वो सबसे छोटी इकाई था ग्रामीण। ये क्या है, आपको कंफ्यूजन हो सकता है, यहाँ पर समझिए थोड़ा। गुप्त काल का जो शासन का जो सबसे छोटा इकाई था वो क्या था? वो ग्रामीण था, ठीक है। यहाँ पर छोटा होना चाहिए था और ग्रामीण छोड़ देना चाहिए था मुझे, ठीक है। तो याद रखिएगा छोटा है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा ग्रामीण सबसे छोटा इकाई था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त काल में ग्राम सभा के मुखिया को क्या कहा जाता था? तो ग्रामिक कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राम सभा के अन्य सदस्यों को क्या कहा जाता है था? तो ग्राम सभा के अन्य सदस्य को कहा जाता था महतर, ठीक है। याद रखिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों। आज का लास्ट सवाल है, ग्राम सम, जो ग्राम समूह होते थे, ग्राम समूह का सबसे छोटा इकाई को क्या कहा जाता था? तो छोटा इकाई को कहा जाता था पेठ, पेठ कहा जाता था, ठीक है। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। दोस्तों जाने से पहले मैं आपको कुछ पूछना चाहता हूँ। दोस्तों आज जैसे मैंने पढ़ाया यहाँ पर गुप्त साम्राज्य का ऑब्जेक्टिव सवाल करवाया, क्या आपको ये सब सवाल अच्छा लगा? दोस्तों अच्छा लगा का सेंस यह है कि मैंने यहाँ पर चार गो ऑप्शन सेट नहीं किया। चार गो अगर ऑप्शन सेट करता तो इसमें टाइम बहुत लगता, बहुत ही ज़्यादा टाइपिंग करना पड़ता और क्या होता कि ज़्यादातर मैं बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बना पाता। इसलिए मैंने डायरेक्ट उसका आंसर ही बताया। आंसर बताने से दो को फ़ायदा होगा। फ़ायदा ये होगा कि कहीं-कहीं जो फिल इन द ब्लैंक्स वाला ये है उस वो भी कवर हो जाएगा, अगर ट्रू फॉल्स आए तो वो भी कवर हो जाएगा। और अगर आप चारों में से कोई कन्फ्यूज़न होता है ऑब्जेक्टिव सवाल में तो आप आंसर नहीं कर पाते। इसलिए ये वाला अगर पैटर्न आपको अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में इसके लिए ज़रूर बताइए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्द आएगा, अब मैं एक्टिव हो गया हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।